चारे बच्चों, आज हम करेंगे डारेक्टरीट अफ एजुकेशन की मैथमेटिक्स की वोक्षीट यह है क्लास वन के बच्चों के लिए यहाँ अपना नाम, यहाँ अपने टीचर का नाम लिखेंगे यह 18 तारिक की है, 135 नमबर की आ गई सर्दियां नीचे दी गई चीजों में से कौन-कौन सी चीजें हम सर्दियों में खाते या पीते हैं, उन पर गोला लगाए तो सर्दियों में मूंखफली खाते हैं, चिक्की खाते हैं आइसक्रिम नहीं खाते, जूस नहीं पीते और आम भी नहीं खाते लेकिन गाजर खाते हैं अगला, सरदियां शुरू होते ही सारा और महक अपनी ममी से मुंख्फली मागने लगती है उन दोनों को मुंख्फली बहुत ज्यादा पसंद है आज उनके पापा मुंख्फली लेकर आए तो उनकी ममी ने दोनों को बोला कि तुम दोनों को एक बार में एक मुठ्थी मुंख्फली ही खाने को मिला करेगी अब दोनों रोजाना पहले मुठ्थी में मिली मुंख्फली गिनते हैं और धूप में बैठ कर मज़े से खाती हैं सारा की मिली मुखफ़ी, महक की मिली मुख़ी, किस के पास ज्यादा मुख़ी है, जो जिसके पास ज्यादा मुख़ी है, उनका नाम हम यहां लिखेंगे पहला दिन 8, 9, 8 और 9 में 9 जादा तो पहले दिन महक की जादा मुखफली दूसरा दिन 9, 60 तो 9 जादा है, किसकी मुखफली जादा है? सारा की अगला दिन तीसरा दिन 10 मुखफली सारा ने खाई और 8 महक ने तो किसकी जादा? दस तो ये हो गई फिर से सारा की जादा चौथा दिन नौ सारा की और दस महक की तो टेन जादा है इसका मतलब महक की मुखफली जादा है अगला पाँचवा दिन साथ सारा की और आठ महक की तो किसकी जादा हो गई? महक की एट है बड़ा, तो महकी जादा, छटा दिन, आठ है सारा की, और महकी कितनी है, दस, तो किसकी जादा, महकी, तो बच्चों, अगर आपने अभी भी चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है, कर लीजे, आने वाली वोक्षीट आपके मिस नहीं होनी चाहिए, मामी पापा के लि मौसमी फलो और सबजियों में उस मौसम के लिए आवशक सभी पोशक तत्व पाए जाते हैं, अतहा हमें मौसमी फलो और सबजियों का सिवन भरपूर मात्रा में करना चाहिए, और कोविट से बचने के लिए मास्क जरूर पहने, बाई बच्चों